यह सवाल आगरा से हर्ष ने पूछा है नमस्कारम सद्गुरू राम जन्म भूमी विवात को सुल्जाने में करीब तीन दशक लग गए राम मंदर भूमी पूजा को कुछ दिन रह गए हैं और अयोध्या में काफी उत्सा है हालाकि राम एक राजा थे फिर भी आज उनकी पूजा क्यों की जाती है मैं ये समझना चाहता हूँ कि आज के समय में राम कैसे महत्वपून है चुंकि वो आगरा के हैं इसलिए वो उन्हें राम कह रहे हैं हम जहां से हैं हम उन्हें रामा कहते हैं तो हम उस आ को नहीं छोड़ेंगे अगर कोई भूल जाए कि मैं दक्षण भारत से हूँ क्योंकि मेरा नाम देखकर कुछ लोग सोचते हैं कि मैं पंजाबी हूँ मेरा नाम और मेरी नाम और मेरे बाल दोनों से उन्हें लगता है कि मैं जरूर पंजाबी हूँ नहीं, नहीं, हम उन्हें रामा कहते हैं मैं और नीचे तमिल नाडू जाकर उन्हें रामन नहीं कहूंगा फिर लोग कन्फ्यूज हो जाएंगे शायद उन्हें लगे कि मैं किसी और की बात कर रहा हूं रामा देखे, इस संस्कृति की सुंदर्ता यही है कि यहां कोई दगौड नहीं है कुछ गुण हैं जिने हम देवी मानते हैं अगर किसी इनसान में वो दिखते हैं तो हम उनके आगे सर जुकाते हैं क्योंकि हम गुण के आगे सर जुका रहे हैं उस इनसान के आगे नहीं यह ऐसी चीज है, जिसे दुनिया के ज्यादतर लोग नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि वो बहुत कटर धर्मों से जुड़े रहे हैं, भगवान क्या है, शैतान क्या है, आदमी क्या है, औरत क्या है, हर चीज की स्पष्ट परिभाशा है, भारत में किसी चीज की परिभाशा न रूर्जक हर्च होती है, कि आप खुद को अव्यवस्थित रखें और फिर भी एक दिशा में बढ़ें, मगर ये तारों के समूं या मधुमक्यों के जुंड की तरह है, ऐसा लगता है कि वो कहीं नहीं जा रहीं, लेकिन वो हमेशा कहीं जा रही होती हैं, उन्हें पता है क कि वो कहां जा रही हैं, लेकिन एक बाहरी दर्शक को ऐसा लगता है कि वो कहीं नहीं जा रहीं, तो आपको ये समझना होगा, राम या रामा वो आयोध्या के हैं, जहां मंदिर का निर्मान हो रहा है, क्योंकि वो उनकी जन्म भूमी है, मंदिर कुछ हजार साल पुराना है कोई नहीं जानता कि पहला मंदिर किस युग में बना था, फिर विकास हुए, हजारों सालों में विकास के काम हुए, लेकिन करीब 500 साल पहले उसे तोड़ दिया गया, व्यवस्थित ढंग से धेर सारे मंदिरों को तोड़ा गया, जिनके उपर दूसरे धार्मिक स्थान ब कारण, आपको समझना होगा कि वो एक आदर्श हैं, भगवान नहीं, क्योंकि हमने उन्हें भगवान नहीं कहा, हमने उन्हें मर्यादा पुरुष कहा, पुरुषोत्तम कहा, इसका अर्थ है एकुच्च स्तर का पुरुष, पुरुषोत्तम शब्द का मतलब ही है उत्तम प करके हैं, उनमें उच्छस्तर की क्या चीज़ है? वो कई परीक्षाओं और दुखों से होकर गुजरे, मैं पूरी कहानी में नहीं जाओंगा, लेकिन मुसीबतों का सिलसला, उनका जीवन मुसीबतों की लड़ी है, वो अपना राज खो देते हैं, अपनी पत्नी खो देते है एक युद्ध लड़ते हैं, वापस आते हैं, फिर से अपनी पत्नी को खो देते हैं, अपने बच्चों को खो देते हैं, अपने बच्चों को लगभग मार ही देते हैं, अंतहीन मुसीबतें, इन सब से वो शांती से, आनंद से होकर गुजरे, दर्द था, लेकिन फिर भी आनंद के साथ, एक स्तर पर, व्यक्तिगत स्तर पर, उन्हें काफी दर्द है, जिसे वो व्यक्त करते हैं, लेकिन वो कभी उस दर्द को, किसी उस चीज के बारे में कोई फैसला नहीं करने देते, जो वो कर रहे हैं, तो जब कोई इनसान इस तरह पेश आता है, तो हम उसे का जन्म अयोध्या में हुआ, और एक खास सुम्र में, उनकी मृत्य हुई, उन्होंने अपना पूरा जीवन जिया, देश भर में घूमे, दक्षेन आये, और फिर वापस उत्तर गए, अपने दुश्मन को मारने के बाद, जिस आदमी ने उनकी पतनी का अपहरण किया था, और जो निर्दैता से राज कर रहा था, उसे मारने के बाद, वो वापस आते हैं, और एक साल पश्चाताप करते हैं, तो उनके भाई ने पूछा, क्या आप पागल हैं? वो सबसे बुरा आदमी था, आपका उसे मारना जरूरी था, और अब आप पश्चाताप कर रहे हैं, इसका क्या मतलब है? क्या हम सबने कुछ गलत किया है? तो रामा ने कहा, देखो, इस रावन के बारे में बहुत से बुरी चीज़े हैं, लेकिन वो एक महान भक्त था, और वो अपना राज बहुत अच्छे से चलाता था, उसने बाकी हर किसी का शोशन किया, जिसके कारण पड़ा, लेकिन वो एक महान भक्त था, उसके लिए मैं पच्छतावा कर रहा हूँ कि मैंने एक भक्त को मारा, तो इस व्यक्ति का अनुसरन करना जरूरी है, और बहुत महत्वपून है कि वो एक इनसान है, अगर वो भगवान बन जाते हैं, तो आप उन्हें दिवार पर लटका देंगे और उन्हें भूल जाएंगे, कोई कभी किसी भगवान का अनुसरन करने की कोशिश नहीं करता, आपको ये बात समझनी होगी, भगवान यानि वो अनुसरन से परे हैं, इनसानों को यही लगता है, अगर कोई इनसान वाकई अच्छा बरताव कर रहा है, तो स्वाभाविक रूप से हर किसी में चाहत होती है कि मैं ऐसा क्यों नहीं बन सकता, तो ये बहुत ज्यादा महत्वपून है कि वो एक इनसान है, वो एक राजा थे, उन्होंने अपना राज्य खो दिया, और फिर वापस लोटे, और अपने राज्य की सारी शानों शौकत छो अगर आप यही चाहती है, तो मैं चला जाता हूँ, इस आदमे का अनुसरन करना ही चाहिए, जब आजकल लोग पागल की तरह सत्ता से चिपके हुएं, चाहे कुछ हो जाए, चाहे वो चुनाव हार जाएं, वो जाना नहीं चाहते, ऐसे समय में रामा का अनुसरन करना अगरी भाग में है, दक्षंड में उतना नहीं है, यह वहाँ भी है, लेकिन उतना नहीं, लेकिन उत्तर में राम उनकी आत्मा है, और 500 साल पहले, जब तुर्की से विदेशी हमलावर और बाद में कुछ मंगोलिया से भी, वो आए, और उन्होंने एक-एक करके सभी मंदि को तोड़ डाला, यह बहुत समय पहले बना एक प्राचीन मंदिर था, जो उस समाज के लिए बुन्यादी ताकत था, उन्होंने उसे तोड़ कर उसके उपर जल्दबाजी में अपनी मन चाही चीज बना दी, यह विवाद धदकता रहा है, यह विवाद अदालत में, मेरे ख्याल से अगर मैं सही हूँ, तो 135 सालों से अंग्रेजों के जमाने से यह अदालत में था और चलता ही जा रहा था, क्योंकि दुर्भाग्य से इस देश में हमने किसी भी कीमत पर राजनीतिक रूप से सही होने की इच्छा बना ली है, कोई भी जज इस पर फैसला नहीं कर करना चाहता था, हर कोई इसे आगे बढ़ाता रहा, ताकि उसका कारेकाल खत्म हो जाए और अगला जज इस मुसीबत से निप्टे, क्योंकि दो समुदाय जम कर आपस में भीड रहे हैं, कि यह किसकी संपत्ती है, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने एक लंबी प्रक्रिया क के बाद, ये मुकदमा करीब तीन-चार दशकों से सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था, अब सुप्रीम कोर्ट साफ तौर पर एक निशकर्ष पर पहुँचा है, सभी सुबूतों को देखते हुए, पुरा तत्थ्व के सबूत साफ तौर पर, सौ प्रतिशत ये बताते हैं, कि वहां एक मंदिर था और उसे ढहा कर जल्दबाजी में उसके उपर एक इमारत बना दी गई, तो उन्होंने कहा कि यहां मंदिर बनना चाहिए, दूसरे समुदाये को उन्होंने दूसरी जमीन दे दी, जो शायद वहां से 20 किलोमीटर के भीतर है, उन्होंने कहा कि आप अ आत्मा को पुनर जीवित करना है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक संप्रदाय धर्म ही राम का आदर करता है, बहुत से लोग हैं, जो दूसरे धर्मों के हैं, जो उनकी तरह बनना चाहते हैं, जो कई-कई रूपों में उनकी सरहना करते हैं, तो कई मायनों में रामायन, राम के जीवन की कथा भारती संस्कृती का एक अभिन हिस्सा रही है तो ये लगभग एक घायल राष्ट्रिय आत्मा को पुनर जीवित करने जैसा है तो मेरे ख्याल से ये अच्छी बात है कि ऐसा हो रहा है वरना बिना मतलब दूसरे समुदायों के खिलाफ नफरत जारी रहेगी इस हल के साथ बहुत से दिलों और दिमागों को ठंड़क पहुँची है जो देश के भविश्य के लिए एक अच्छी बात है वरना दो समुदायों के बीच लगातार बिना मतलब टकराफ चल रहा था तो मेरे ख्याल से एक बड़ी समस्या हल हो गई है तो पाँच अगस्त को वो आधार शिला रख रहे हैं और उन्होंने वहाँ एक भवे मंदिर बनाने की योजना बनाई है शायद रिकॉर्ड समय में क्योंकि शायद पिछले 25-30 सालों में उन्होंने सारे स्तंप तराश दिये हैं स्तंप ये वो सब कुछ पत्थर का सारा काम पत्थर का सारा काम तयार हो गया है वो कहीं और रखा है और उन्हें सिर्फ साथ में जोड़ना होगा बाकी का धाचा काफी तेजी से बन जाएगा आशा है कि 24 महिने या 30 महिने में ये भव्य मंदिर तयार हो जाएगा और इस वाइरस के स्थिती के कारण उन्होंने सिर्फ डेड़ सौ लोगों को निमंतरन दिया है वरना शायद एक करोड लोग वहां होते एक से सवा करोड लोग इस मंदिर के खुलने या आधार शिला रखने के लिए वहां होते लेकिन सिर्फ डेड़ सौ निमंतरन भेजे गए है कारक्रम का सीधा प्रसारन किया जाएगा लोग उसे टेलिविजन पर देख सकते हैं या इंटरनेट पर देख सकते हैं तो मेरे ख्याल से ये घटना एक मील का पत्थर है उन विवादों को हल करने के अर्थ में जो लंबे समय तक चलते रहते हैं बिना मतलब समाज में घाव की तरह पकते रहते हैं मेरे ख्याल से इससे बहुत से लोगों को शांती मिलेगी अब जब कि आपने राम के बारे में सवाल पूछा है एतिरुगणन दयचूचदव इनवं शोत्तम रामा एतिरुगणन दयचूचदव इनवं शोत्तम रामा नातरमा भवसागरमिधनु नलिनधलेक्षन रामा नातरमा भवसागरमिधनु नलिनधलेक्षन रामा श्रीरगुनंधन सीतारमना स्तृतजन पोशक रामा श्रीरगुनंधन सीतारमना स्तृतजन पोशक रामा कारुण्यालय भक्तवरधनिनु कन्नधिकानु पुरामा कारुण्यालय भक्तवरधनिनु कन्नधिकानु पुरामा क्रूरकर्ममुलु नेरकचेसिति नेरमुलेंच कुरामा क्रूरकर्ममुलु नेरकचेसिति नेरमुलेंच कुरामा धारे द्र्यमु परिहारमु सैयवे धैवशिकामनिरामा धारे द्र्यमु परिहारमु सैयवे धैवशिकामनिरामा वासवनुथ रमधास पोशक वंधन अमयोध्या रामा वासवनुथ रमधास पोशक वंधन मयोध्या रामा धासार्चिता माकवयमु संखावे धासारती रगुरामा धासार्चित माकबयमु संगवे धासरतीरगुरामा राम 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 रा राम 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 के ये गुण अगर हमें उसे कम शब्दों में कहना हो अपनी जन्ता की खुशाली के लिए उनका समर्पन असीम था वो खुद की कुर्बानी देने को भी तयार थे इस बात की बहुत प्रशंसा की गई है रामायन के माध्यम से तो मूल रूप से हर चीज के प्रती पूरा जनून खुद के प्रती पूरी अना सकती वो इसी के प्रती है मुझे लगता है कि सभी इंसानों को इस गुण का अनुसरंड करना चाहिए वो चाहे जहां भी हो वाइरस ये देखने के लिए आपकी परीक्षा ले रहा है कि आप खुद के प्रती कितने आना सकते हैं और हर दूसरे जीवन के प्रती आपके अंदर कितना जुनून है वाइरस जाच रहे बचने का कोई रास्ता नहीं है आप खुद को मूर्ख नहीं बना सकते टेकसस में ऐसा हुआ FBI का एक आफिसर क्योंकि उन्हें शक्त था कि लोग शायद गैर कानूनी कुछ समय पहले जब मेरुआना वगरा उगाना गैर कानूनी था लोग उसे उगा रहे हैं और पैसा कमा रहे हैं तो एक आफिसर एक बड़े से खेत में पहुँचा वाँ एक आदमी था जो सत्तर साल से ज्यादा उम्रक था लेकिन वो एक मजबूत और महंती आदमी था आफिसर ने कहा मैं तुमारे खेत की जाच करने आया हूँ कि कहीं तुम गैर कानूनी और भ्रह्म पैदा करने वाले पौधे तो नहीं उगा रहे उस बुजर्ग व्यक्ति ने कहा नहीं हम वैसा कुछ भी नहीं उगा रहे हमारे पास सिर्फ कुछ गाय बैल वगर है लेकिन कुछ भी गैर कानूनी नहीं है नहीं नहीं मुझे जाच करनी है उसने का ठीक है आप जहां चाहे वहां जाच कर लीजे सिर्फ उसे एक जगा को छोड़ कर उसने ऑफिसर को खेत के एक हिस्से की और इशारा करके कहा बस वहां मत जाईएगा ऑफिसर का पारा चड़ गया तुम मुझे बता रहे हो कि मुझे कहा जाना चाहिए और कहा नहीं जाना चाहिए तुम जानते हो मैं कौन हूँ और उसने अपना बैच निकाल लिया FBI, मैं FBI से हूँ मैं Senior Investigator हूँ तुम मुझे बता रहे हो कि मुझे कहा जाना चाहिए और कहा नहीं इस batch के साथ मैं जहां जाना चाहूं वहां जा सकता हूँ बुज़र्ग व्यक्ति ने कहा ठीक है माफ कीजिये आप जहां चाहा है वहां जा सकते हैं फिर कुछ समय के बाद बुज़र्ग व्यक्ति को बे तहाशा चिलाने के आवास सुनाई ती उस दिशा से जहां पर खेत का वो वाला हिस्सा था फिर उसने देखा तो वहाँ आफिसर अपनी जान बचाने के लिए दौड रहा था और एक बड़ा सा सांड उसका पीछा कर रहा था फिर बुज़र्ग व्यक्ति दौड कर बाड़े के पास आया और बाड़े पर खड़े होकर बोला उसे अपना बैश दिखाओ, उसे अपना बैश दिखाओ कृपया वाइरस के सामने अपनी उपाधिया मत दिखाईए ये कोई भेदबाव नहीं करता कृप जयांग, पासा बें कर है सामने, कर बाड़े वेश और भाड़े कर दोब दो के सामने झाल झाल